नमस्कार दोस्तों अगर आप भी इंटर या मैट्रिक पास स्कॉलर्शिप के लिए अपलाई किये हुए हैं यानि कि हम बात कर रहे हैं जो इक अल्यान पे हैं उस पे अगर आपने फाइनल समीट कर दिया है तो दोस्तों आपको कैसे पता चलेगा कि आपने समीट कर दिया है या दोस्तों समीट करने के बाद आगे का आपका स्टेटस क्या है क्यों दोस्तों बहुत सारे लोग हमें मैसेज करके पूछ रहे हैं कि सर हमने फाइनल समीट कर दिया है तो फिर हमें कैसे पता चलेगा हुआ या नहीं हुआ आवेधन चर्चा करने वाले हैं कि आपका आव इंटर दोनों को बारे में बताने वाले हैं उससे पहले वीडियो अच्छा लग लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर पहली वाला है तो चैनल को लाल बटन दबाके सब्सक्राइब करके साथ बेल लाइकन को प्रेस करके ऑल कर दीजिएगा ताकि जब क्ली मेरा वीडियो आगे से आए तो सबसे पहले को नोटिफिक अ मिल सागए को हमारे बीडियों को डिस्क्रेप्शन वक्स में Matrix और इंटर दोनों का लिंक मी जयुकए जहांपे आपको लिंक लिखा होगा एक जगा परहर है इंहाद का लिंग तो दोनों जिस जो भी आपने आपक कि आ तो दोनों लिंक हम सेम हैं आप चले आयेगा यहां पर दोस्तों इसी पर्स्ट के माद्य हैं से हम आपको सकाहरे तोनों में से किसी भी पोस्ट जिसमें भी आप चुछे करना चाहते हैं नीचे स्क्रॉल किजिएगा यहां पर आपको क्विक लिंक मिलेगा सबसे नीचे आएंगे तो तो सबसे फॉर्स्ट वाला लिंक आपको ओपेन करना है चेक यूर नेम इन द लिस्ट दोस्तों यह लिं लिंक से आपको चेक करके बताने वाले हैं कि आपका आवेधन कहां है क्या हुआ नहीं हुआ तो इसलिए लास्ट तक बने रहेगा सबसे पहले आप अपना कॉलेज का डिस्टिक सेलेक्ट कर लीजेगा इस भी डिस्टिक में है उसके बाद यहां पर आपको अपना जो है तो क्या है जो भी एस्टुडेंट आवेधन कर दिये हुए हैं तो देखिए यहां पर एक option यहां पर मिलेगा एस्टुडेंट नेम फादर्स नेम मदर्स नेम एकाउंट नमबर अधार नमबर और यहां पर online यहां पर एस्टेटस आपको दिखाएगा कि अभी आपको जो ह process for bank verification यानि कि bank verification के लिए process में जा चुका है तो इस तरीके से यहां पर सबसे ऊपर में तो आपको ABCD अल्फावेट से यहां पर स्टार्ट होता है तो यहां पर सबसे पहले आप अपना नाम चेक करेंगे जो लोग आवेधन नहीं हुआ है यहां पर not submitted दिखा रहा है तो आप आपको देखना होगा आपका यहां पर not submitted है या submitted है समझ लिजे submitted है तो आपका आवेधन हो चुका है metric इंटर दोनों के लिए हम आपको बता रहे हैं तो इसलिए वीडियो को समझे लाश्ट तक आप चलिए हम आपको बताते हैं दोस्तों यह वाला step जो link हम बताए हैं चेक यह चेक करने के बाद आपको एक और link यहां पर मिलेगा जो कि आप देखेंगे यहां पर click here to view application status metric वाला में भी है और इंटर वाला में भी है देख सकते हैं click here to view application तो इसमें आपको जो है इस status वाले link पर भी click करना है click कर रहे हैं इस तरीके से आपको जो है अपना registration number metric हो तो metric वाला और इंटर हो तो इंटर वाला दोनों में से जो भी आपका है आप यहां पर अपना registration number भी डाल देजेगा registration number डाल के आपको search वाले बटन पर click करेंगे जैसे आप click करेंगे तो आपके साब ने दोस्तों यहां पर सबसे पहले school name student name उसके बाद दोस्तों यहां पर bank में जो नेम है वो आजाएगा father's name उसके बाद अधार number हो गया mobile नमर यह सारच ही आजाएगा account status यहां पर दिखाएगा account registered on PFMS और उसके बाद दोस्तों यहां पर आपको verification status दिखाएगा और यहां पर finalize आपने किया है या नहीं तो यहां पर date yes लिखा हुआ होगा और date भी लिख लिजिए कि आपने इस date को application submit कर दिया है उसके बाद यहां पर application payment status में in progress दिखा रहा है in progress तो यहां पर आपको process में चला गया है payment के लिए तो इस तरीके से दोस्तों मैटिक इंटर दोनों का इस status आप चेक कर पाएंगे वीडियो अच्छा लगर लाइक कर दिजिए और कोई भी doubt से नीचे comment करके पूछ सकते हैं चलिए आपसे मिलते हैं किसी और वीडियो में तब तक करिए धन्यवाद